हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे one rank one pension three को लेकर। दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट है और one rank one pension three जो है, जो कि जुलाई 2024 से लागू होना है। दोस्तों, ये लागू तो 2024 से ही होगा, लेकिन जो एक्चुअल इसका इम्प्लीमेंटेशन है उसके ऊपर दोस्तों सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन मतलब सरकार की तरफ से जो है टेबल जारी करना, अलग-अलग जो ईयर ऑफ सर्विस है, अलग-अलग जो रैंक है, उनको कितना जो है बेनिफिट मिलने वाला है और OROP 3 का जो है OROP 2 से क्या डिफरेंस होने वाला है। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों, एक RTI का जवाब भी आया जिसमें कि one rank one pension three का जो क्या टेबल स्ट्रक्चर रहेगा, टेबल में क्या-क्या जो है मोर और लेस जो है किस तरीके से इसका इम्प्लीमेंटेशन होना है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस क्योंकि अभी इसकी तैयारी शुरू नहीं हुई है तो क्या जो वो टाइम लगता है OROP 2 में जो टाइम लगा था, क्या इसमें भी लगेगा, उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों OROP 3 का जो बेनिफिट है, पूर्व सैनिकों को क्या इसका बेनिफिट मिलने वाला है, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों OROP 3 में दोस्तों कुछ बेनिफिट्स हैं, लेकिन जो एक बहुत बड़ा उछाल है, जो उम्मीद है, वो नहीं दिखता मिल रहा, क्योंकि अभी जो OROP 2 की विसंगतियां हैं वो ज्यों की त्यों हैं। जो OROP 2 का जो फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें कि OROP 3 को जो है टाइम पे लागू करने का पहले ही आदेश आ चुका है, उसके बावजूद दोस्तों मात्र दो सौ आठ से दस दिन रह गए, लेकिन अभी तक जो है जो OROP 3 की कोई तैयारी नहीं है, कोई टेबल जारी नहीं किया गया। लेकिन अगर हम बात करें बेसिक्स का, तो आज की डेट में हर चीज़ ऑटोमेटिक है और सब कुछ जो है स्पर्श में माइग्रेटेड है और इसमें कोई ऐसा कोई मैनुअल काम नहीं करना है। अगर इसको करने पे बैठे तो एक डेढ़ महीने के अंदर सारा कुछ सेट हो सकता है। बट सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि इसको लागू, इसको सेट कौन करेगा, सेट कब किया जाएगा उसके ऊपर। क्योंकि अभी आप दोस्तों देखें, अगर हम बात करें OROP 3 की, तो इसका बहुत ईजीली इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब 95% डेटा जो है उस स्पर्श में माइग्रेट हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों इसमें अगर हम बेनिफिट की बात करें तो इसमें एक तो जो है आपका नोशनल पे का जो है एक बेनिफिट मिलेगा जो है, और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों ये है कि फॉर्मूला वही रहेगा जो मिनिमम पेंशन और जो मैक्सिमम पेंशन है। अगर हम बात करें 2023 की, तो अगर सिपाही रैंक की बात करें तो उसमें मिनिमम पेंशन था सत्रह हज़ार तीन सौ तिरसठ रुपये और मैक्सिमम पेंशन की बात करें तो वो था आपका उन्नीस हज़ार आठ सौ पच्चीस। तो दोस्तों अगर हम O R O P three की बात करें तो इसमें आपका जो एवरेज बन जाता है वो अठारह हज़ार छः सौ के आसपास बन जाता है। तो मोर और लेस दोस्तों आपको ये ओ आर ओ पी में अठारह हज़ार आठ सौ सात सिपाही की बात कर रहे हैं दोस्तों, उसका बेनिफिट मिलने वाला है। इसी तरह से नायक को दोस्तों अगर हम बात करें तो सेम वही फार्मूला है जो कि O R O P two में था, जो कि ओ आर ओ पी लागू करने में था। साल इसका जो है 2023 रहेगा और 2023 का मिनिमम और मैक्सिमम का ही डिफरेंस। अगर नायक की बात करें तो 19,250 और मैक्सिमम बात करें तो उसमें है बाईस हज़ार दो सौ अड़तीस रुपया और इसमें आपका एवरेज निकाल लें तो नायक का जो है बीस हज़ार सात सौ और अगर हम ओ आर ओ पी की बात करें इसमें तो ये आपका बन जाएगा इक्कीस हज़ार दो सौ चौवालीस। तो दोस्तों एज सच बहुत बड़ा जो उछाल नहीं आ रहा, क्योंकि अगर हम हवलदार की बात करें तो इस समय बाईस हज़ार तीन सौ रुपये, नायब सूबेदार जो है चौबीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये, क्योंकि जो भी अभी O R O P two की जो विसंगतियाँ हैं दोस्तों वो एज इट इज़ जा रही हैं। और जहाँ पे हमेशा से यही बात की जा रही थी कि जो ऑफिसर्स हैं क्योंकि उनकी लेंथ ऑफ सर्विस ज़्यादा है तो उनको ही ओ आर ओ पी का ज़्यादा फ़ायदा मिला है। जो जवान हैं, जे सी ओज़ हैं, उनको इसका बेनिफिट नहीं मिला उतना ज़्यादा। तो O R O P three भी O R O P two से ज़्यादा डिफरेंट नहीं होने वाली। सिर्फ और सिर्फ ये है कि इसमें अभी आपको जो डी ए की बढ़ोतरी मिल जाएगी जो एक है, इसमें एक Entry Level Pay का जो है एक इंक्रीमेंट मिलेगा जो कि O R O P three में दिख रहा है। अदरवाइज़ दोस्तों जो एम एस पी है, उम्मीद ये की जा रही थी कि एम एस पी जो है, अगर जो हाई कोर्ट में फैसला चल रहा है आज की डेट में, अगर एम एस पी पर कोई अच्छा फैसला आ जाता है जहाँ पे इक्वल एम एस पी जे सी ओ जवान्स और ऑफिसर्स को जो है पंद्रह हज़ार पाँच सौ का केस लड़ा जा रहा है, और उसकी भी उम्मीद थी कि पिछले साल कहीं ना कहीं ये उम्मीद थी कि ये फैसला जो है जे सी ओज ओ आर्स के पक्ष में आएगा, लेकिन उसका भी दोस्तों कोई अभी तक हल नहीं निकला है। और आज की डेट में भी जो एम एस पी जे सी ओ जवानों को मिलेगी वो पाँच हज़ार दो सौ है। तो कहीं ना कहीं वो एक डिसाइडिंग फैक्टर था, उसकी एक उम्मीद थी कि अगर वो एम एस पी बढ़ जाता है तो कहीं ना कहीं आपको जो है O R O P three में उसका बेनिफिट जो है जे सी ओज ओ आर्स को मिलता। ऑफिसर्स को तो ऑलरेडी पंद्रह हज़ार पाँच सौ मिल रहा है, उनका तो कोई बेनिफिट नहीं था, लेकिन जे सी ओज ओ आर्स में काफ़ी ज़्यादा उछाल होने वाला था। लेकिन आज की डेट में भी अगर हम बात करें इक्वल एम एस पी तो आज की डेट में पाँच हज़ार दो सौ है। कब बढ़ती है, क्या बढ़ती है दोस्तों, ये सब जब तक हाई कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता। और अभी भी पिछले कई जो सुनवाइयाँ हुई उसमें सिर्फ तारीख मिली है, कोई प्रोसीडिंग तक नहीं हुई, कोई आर्ग्यूमेंट तक नहीं हुआ जिससे कि जो है आगे की कोई जो क्या इसके ऊपर कब फैसला होना है, क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, पॉजिटिव जा रहा है, नेगेटिव जा रहा है, क्योंकि नई बेंच आई है तो उनको देखना पड़ेगा, तो उसका भी कहीं से बेनिफिट नहीं मिला है उसमें। तो दोस्तों ये जो OROP 3 है अब एक बहुत बड़ा जो है क्वेश्चन मार्क इसलिए बना हुआ है क्योंकि जुलाई से लागू होना चाहिए, लेकिन अभी तक कुछ नहीं है, तो इसका मतलब जुलाई से तो आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलने वाला। अब जब तक गवर्नमेंट की तरफ से कोई अलग से नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक दोस्तों हमको वेट करना पड़ेगा। लेकिन मोर और लेस अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि अलग अलग रैंक पर अगर सिपाही की रैंक की बात करें तो 18,807, अगर हम सूबेदार मैक्सिमम की बात करें तो उसमें 31,000 का आपको जो है OROP 3 में आपकी जो है पेंशन बनने वाली है। तो दोस्तों ये थे आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए वन रैंक वन पेंशन 3 के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.